आज Facebook लाइव सह डिजिटल रैली के माध्यम से जुड़े हुए सभी भाई एवं बहनों, युवा साथी एवं वीआईपी पार्टी के सभी पदाधिकारी, सबको सन ऑफ मल्ला Mukesh Sahani का नमस्कार, प्रणाम साथियों। आज हम अपनी पार्टी की ओर से हमारी पार्टी 2020 Bihar विधानसभा चुनाव 2020 के लिए किस तरीके से तैयारी करे, अपने विचार को जन जन तक, लोगों तक पहुंचाए, मैं उस पर आप लोगों के बीच में प्रकाश डालने का काम करूंगा। साथियों, जैसे कि आप जानते हैं कि मैं एक कम उम्र में, 18 साल की उम्र में, जिस उम्र में मुझे खेलना कूदना था, घूमना फिरना था, उस उम्र में आर्थिक तंगी के कारण मुझे अपने गांव को छोड़ना पड़ा और मुंबई जैसे शहर में जाना पड़ा। और वहाँ पे मैंने अपने मेहनत, अपने लगन और संघर्ष के बदौलत हमने अपनी कामयाबी को हासिल हमने किया। तो ये उसके बाद हमने जब Bihar मैंने दे आया तो मैंने देखा कि लोग चांद पे पहुंचने के लिए घर बनाने की सोच रहे हैं, लेकिन Bihar में हमारे लोग अपने लोग के लिए रहने के लिए घर नहीं है, सड़क नहीं है, बिजली नहीं है। तो हमें लगा कि हमारे अपने समाज के लिए हक अधिकार के लिए लड़ाई लड़ना चाहिए, क्योंकि इसी समाज को, निषाद समुदाय को बंगाल में, दिल्ली में निषाद समुदाय को आरक्षण प्राप्त है, लेकिन Bihar में नहीं है। देश एक है, संविधान एक है, उसके बावजूद भी कहीं ना कहीं निषाद समाज के साथ भेदभाव हो रहा है कि एक राज्य में आरक्षण है, एक राज्य में नहीं है। हमने Bihar में आकर निषाद विकास संघ का स्थापना किया। 2014 में दरभंगा के राज मैदान में एक बड़ी रैली किया और वहाँ पे हमें लगा कि निश्चित तौर पे पूरा एकजुट समाज हमारे साथ है, हमें मदद करने के लिए तैयार हैं, हमें इनके हक अधिकार के लिए लड़ाई लड़ना चाहिए। और उसके बाद निरंतर हम Bihar में हर ज़िले में, हर हर, हर मुख्यालय में संघर्ष करते रहें, आंदोलन करते रहें, लाठी डंडा खाते रहें और बड़े बड़े नेता के पीछे घूमते रहें, लेकिन मुझे असफलता ही न हाथ लगा। हमें लगा कि जो काम हम दूसरे पॉलिटिकल पार्टी को कह रहे करने के लिए और समय आने पे वो वादा तो करते हैं, लेकिन समय पूरा होने के बाद वो पूरा नहीं करते हैं। तो हमें लगा और हमारे सम तमाम हमारे जो शुभचिंतक थे या जो हमें हमेशा इस संघर्ष में साथ देते रहें, उस सब के बीच में हमने बात रखा और हम लोगों ने निश्चय लिया कि एक पॉलिटिकल पार्टी बनाया जाए। जो काम हम दूसरे पॉलिटिकल पार्टी को कह रहे करने के लिए, वो काम तो मैं खुद भी कर सकता हूँ, बशर्ते उस जगह पे पहुँचने की आवश्यकता है। इसलिए हमने 4 नवंबर 2018 को एक पॉलिटिकल पार्टी हमने बनाया और मजबूती से Bihar में अपनी ताकत का एहसास हर पॉलिटिकल पार्टी को हमने कराया और वहाँ पे हमें तीन लोकसभा सीट पर महागठबंधन के साथ गठबंधन करने का मौका मिला और मजबूती से Bihar में 2019 के लिए हम लोगों ने चुनाव लड़ा और हमें कहीं ना कहीं असफलता हासिल हुआ, हमें सफलता प्राप्त नहीं हुआ। तो कुछ हमारे रणनीति का चूक है और कहीं ना कहीं हम लोग उस लेवल पे जागरूक नहीं रहे, इसका कारण रहा कि हमें असफलता प्राप्त हुआ। लेकिन जोश और जुनून तमाम पूरे Bihar में निषाद समाज के हर युवा साथी में उसी प्रकार के है जिस प्रकार में 2014 में हमें प्रेरित किया कि Bihar में आप निषाद समाज के लिए हक अधिकार के लिए लड़ाई लड़िए। तो निश्चित तौर पे हमने लड़ाई लड़ते लड़ते इस मुकाम को हमने पाया है। उसके बाद लोकसभा के बाद हमें लगा कि और मेहनत करने की आवश्यकता है। उसके बाद हम लोगों ने एक उपचुनाव हमने लड़ा 2019 में ही सिमरी बख्तियारपुर सहरसा जिला में, खास करके सहरसा जिला के तमाम हमारे पदाधिकारी और सिमरी बख्तियारपुर के सभी कार्यकर्ता को बहुत बहुत धन्यवाद दूंगा कि उन्होंने उस समय साबित कर दिया कि Bihar के तमाम निषाद समाज सन ऑफ मल्लाह के इशारे पे और वीआईपी पार्टी से आस्था विश्वास रखते हैं और वीआईपी पार्टी के लिए करने मरने के लिए हमेशा तैयार रहेंगे। और उस उपचुनाव में हमने अपने पार्टी में अकेले दम पे चुनाव लड़ा और वहाँ पे पच्चीस हज़ार से अधिक वोट लाने का काम किया। और कहीं ना कहीं वो हमारी ताकत है कि Bihar में हमारे अपने दम पर पार्टी नई एक साल पुरानी पार्टी को पंद्रह परसेंट वोट मिलना ये बहुत बड़ी बात है साथियों। और उस रोज़ से हमें लगा कि निश्चित तौर पे इस समाज के लिए और इस पार्टी का जो आंदोलन है उसके लिए हमें संघर्ष करना है। आज हमारी मुख्य लड़ाई है खास करके निषाद समाज को आरक्षण दिलाना, क्योंकि हम आरक्षण की लड़ाई लड़ते लड़ते वहाँ से ही हमने परिवर्तन लाया कि एक पॉलिटिकल पार्टी बनाया। और आज हम पॉलिटिकल पार्टी बना के और Bihar में हमने देखा हजारों समस्या है, तो आज हमने निश्चित कर लिया कि Bihar में निषाद समाज के साथ साथ पूरे Bihar के युवा के लिए, गरीब के लिए, शोषित के लिए, वंचित समाज के लिए, हक अधिकार के लिए इसी तरीके से लड़ाई लड़ते रहेंगे। तो आज हमने खास करके हिंदुस्तान का पहला ये पॉलिटिकल पार्टी है जो खास करके अति पिछड़ा समुदाय के लिए Bihar में 33 परसेंट हमने आरक्षण अपनी पार्टी में लागू किया, जो हमारे पार्टी चुनाव के समय में 33 परसेंट अति पिछड़ा समाज को आरक्षण देने का काम करेगा और उनको टिकट देने का काम करेगा ताकि चुनाव लड़ें। हमने कई पॉलिटिकल पार्टी से हमने बात किया कि Bihar में इतनी बड़ी संख्या 33 परसेंट रहने के बावजूद भी अति पिछड़ा समाज को क्यों नहीं जगह मिल रहा है। तो उन्होंने कहा कि उस समाज में जागरूकता नहीं है और क्षमता नहीं है और आर्थिक तरह से मजबूत नहीं है, तो निश्चित तौर पे जब तक आप उनके ऊपर जवाबदेही नहीं दीजिएगा तो कैसे उनके पास क्षमता आएगा। तो आज हमने हमने अपने जीवन में कर्पूरी ठाकुर जी को हमने अपना आदर्श माना। अब Bihar में खास करके अति पिछड़ा समाज के हक अधिकार के लिए उनको कुछ देने का अगर काम किया तो हमारे स्वर्गीय कर्पूरी ठाकुर जी ने, Bihar के पूर्व मुख्यमंत्री ने देने का काम किया। आज उन्हीं का विचार को मैं आगे लेके जाऊंगा और Bihar में खास करके निषाद के साथ साथ अति पिछड़ा समाज, एस सी एस टी हो, इस तमाम साथी को या सामान्य वर्ग के लोग हो, उन सबको आगे के मुकाम को हासिल कराने का हम लड़ाई लड़ते रहेंगे। और कहीं ना कहीं हम लोगों को अपने जीवन में परिवर्तन लाने की आवश्यकता है और संघर्ष करने की आवश्यकता है। आज Bihar में अगर हम सरकार की बात करें तो आप देख रहे हैं कि देश दुनिया में एक हज़ार व्यक्ति पर एक डॉक्टर की आवश्यकता गिरता है, लेकिन भारत में ग्यारह हजार व्यक्ति पर एक डॉक्टर है। और Bihar में यही आंकड़ा अगर देखिएगा तो बाईस हजार जनसंख्या पे एक डॉक्टर है। तो कहीं ना कहीं हमारा स्वास्थ्य व्यवस्था कहाँ चला गया। तो और उसके बाद आप देखिए कि Bihar में माननीय नीतीश कुमार जी कह रहे हैं कि हमने बहुत विकास किया। जब 2005 में Bihar के ऊपर उनचालीस हजार करोड़ कर्ज था और आज ये बढ़कर एक लाख अड़सठ हजार करोड़ रुपया कर्ज हो गया। यानी कि आप 15 साल में सवा लाख करोड़ रुपया से अधिक आप कर्ज लेकर Bihar को चलाए हैं। आप कैसा विकास किए? आज लोगों को, हर एक व्यक्ति को ऊपर पंद्रह हजार रुपये का कर्ज आज आपने चढ़ा दिया, ये कैसे विकास है? आज खास करके Bihar में शिक्षा के ऊपर हम बात करेंगे तो आज हमारे Bihar में चार लाख के आसपास नियोजित शिक्षक है। उनके बरसों से लड़ाई है, समान काम समान वेतन, और सरकार इस पे पहल नहीं कर रहे हैं। आज हमारा निश्चित तौर पे Bihar के तमाम शिक्षक के साथ हम खड़े हैं और मेरा मानना है कि Bihar में समान काम समान वेतन मिलना चाहिए और शिक्षक के संघर्ष के साथ हम खड़े हैं। और आज देखिए कि Bihar सरकार ने चौरानवे हजार शिक्षक को बहाली का उन्होंने निर्णय लिया है, उसके लिए प्रक्रिया उन्होंने चालू किया। यानी कि Bihar के 25 परसेंट जो शिक्षक अभी है चार लाख, उसमें छियानवे हजार शिक्षक का बहाली वो करने के लिए गए हैं। तो कहीं ना कहीं ये चुनावी राजनीति वो कहीं ना कहीं Bihar के साथ कर रहे हैं और बच्चे का भविष्य खराब कर रहे हैं। आज बताइए, ये चौरानवे हजार शिक्षक आज का आज ही खाली तो नहीं हो गया, ये पूर्व से ही खाली था। तो जगह आप खाली था तो हर साल आप पाँच पाँच बीस बीस हजार लोगों को भी अगर नौकरी देते तो Bihar में हमारा शिक्षा का बेहतर गुणवत्ता रहता और Bihar का भविष्य जो हमारे बच्चे हैं उसको पढ़ने लिखने में उसको सहूलियत होता। लेकिन आपने चुनावी रणनीति के तहत आज Bihar का भविष्य को आपने अंधकार में रखने का काम। उसी तरीके से हम आज आ, आपने देखा कोविड नाइन्टीन कोरोना के बीच में अचानक देश में इस तरीके के व्यवस्था आया कि लोग जहां थे वहां फंस गए। खास करके Bihar से बड़ी संख्या में, लाखों करोड़ों के संख्या में हमारे राज्य से दूसरे राज्य में आज रोजगार करने के लिए गए थे। और उस समय आपने देखा कि किस तरीके से पूरे प्रदेश के लोग, खास करके मजदूर भाई दूसरे राज्य में परेशान, उनको कहीं ना कहीं हर तरह का समस्या हो रहा था, खाने पीने रहने का हर तरह का समस्या हो रहा था। वहाँ पे मजबूती से वीआईपी पार्टी हर संभव जितने भी प्रवासी मजदूर था उनको हर संभव मदद करने का हमने काम किया। और साथ में Bihar प्रदेश में हमारे पार्टी के सभी पदाधिकारी अलग अलग जिला में मजबूती से काम करने का काम किया। वही जगह कर रहा था, संघर्ष कर रहा था, तो बहुत याद आता था गांव का, लेकिन हम क्या कर सकते हैं थे, वहाँ पे अपनी ज़िंदगी को कि, किसी तरह से हम बिताते रहते थे। तो उसी तरीके से मैं नहीं चाहूँगा कि हमारे आने वाला पीढ़ी या आने वाला जनरेशन दूसरे राज्य में जाके इस तरीके से मेहनत मजदूरी करे, अपने घर परिवार को छोड़ के जाए। तो इसलिए मैं चाहूँगा कि आने वाले समय में Bihar में फैक्ट्री लगे, Bihar में लॉ एंड ऑर्डर सही हो, ताकि बड़े बड़े उद्योगपति, बड़े बड़े बिजनेसमैन Bihar में आके फैक्ट्री लगाएंगे और Bihar में रहेंगे। आज कहीं ना कहीं आप देखिए तो लॉ एंड ऑर्डर Bihar में सही नहीं है और इसके कारण है जो लोग भी Bihar में भी सक्षम व्यक्ति है या धनवान व्यक्ति है वो आज कहीं ना कहीं मुंबई, दिल्ली या दूसरे राज्य में जाकर वहाँ पे व्यवसाय कर रहे हैं, वहाँ पे अपने काम को कर रहे हैं। आज Bihar में इस पे काम करने की आवश्यकता है। आपको पता हो कि भारत में साढ़े तीन लाख करोड़ रुपया का इंपोर्ट किया जा रहा है, दूसरे देशों से सामान को मंगाया जा रहा है और भारत में उसका खपत होता है। लेकिन इसमें गुजरात या महाराष्ट्र या चेन्नई या दिल्ली, ये सब राज्य काफ़ी आगे है और Bihar में जीरो है, Bihar में इंपोर्ट नहीं किया जा रहा है। तो कहीं ना कहीं हम लोग आने वाले समय में सरकार में आएंगे, पावर में आएंगे तो हम लोग इस पे बढ़ावा देंगे, ताकि Bihar में जैसे हम इंपोर्ट करते हैं, मान लीजिए कि अगर हम पचास हज़ार करोड़ का भी इंपोर्ट अगर हम Bihar में कराते हैं तो हमको लगता है कि अठारह हज़ार करोड़ रुपया हमें टैक्स के तौर पे हमें Bihar सरकार को मिलेगा। और Bihar सरकार के पास अठारह हज़ार करोड़ टैक्स अगर आता है तो राज्य सरकार को नौ हज़ार करोड़ टैक्स होता है और नौ हज़ार करोड़ का शेयरिंग जो है केंद्र सरकार का होता है। तो हमारे Bihar में खास करके हमें Bihar में रेवेन्यू को जनरेट करने के लिए ऐसे ऐसे काम को करना पड़ेगा। जो बाहर जो हमारे बिहारी भाई है वो दूसरे राज्य में जाके इंपोर्ट करते हैं, ऐसे ऐसे लोगों को निमंत्रण दे के Bihar लाना पड़ेगा। जब मैं मुंबई में था तो मैं भी ये काम मुंबई में रह के करता था, लेकिन इसका फ़ायदा महाराष्ट्र गवर्नमेंट को होता था। उसी तरीके से हम चाहेंगे कि जो बिहारी हमारे बिहारी भाई है जो दूसरे राज्य में बिजनेस कर रहा उसको हर तरह का सुख सुविधा दे, उनको जान माल का सुरक्षित करे, ताकि वो Bihar में आके रोजगार करेंगे, यहाँ के युवा को रोजगार मिलेगा, यहाँ पे काम मिलेगा। लेकिन ये विजन के साथ कहीं ना कहीं आपको काम करने की आवश्यकता है। उसके बाद खास करके आपने देखा कि कोरोना वायरस के समय में कितना Bihar से बाहर लोग हैं किसी को पता नहीं। कोई दस लाख, कोई बीस लाख, कोई पचास लाख, कोई चालीस लाख का डाटा दे रहे हैं, लेकिन मेरा मानना है कि करोड़ों की संख्या में वहाँ पे है। तो उसके लिए भी हम लोगों ने क्या किया, कुछ नहीं किया आज तक। जो हमारे Bihar के लिए बहुत सारा धन कमा के दूसरे राज्य से ला के देते हैं, लेकिन उसके जब जरूरी पड़ता तो उस समय हम कहीं खड़ा नहीं रहते हैं। तो हमारा मुख्य उद्देश्य रहेगा कि हमारी सरकार बनने के बाद हम हर स्टेट में दूसरे राज्य में हम Bihar भवन बनाने का काम करेंगे। और दूसरे राज्य में जहां पे भी हमारे प्रवासी मजदूर भाई हो या बिजनेसमैन हो, जिस राज्य में रहेंगे उस राज्य में उनके सारे जानकारी, उनके सारे सिस्टम हमारे पास रहेंगे। उनको हर जरूरी के समय में उनको हर तरह का मदद हम करने का काम करेंगे। जिस तरीके से भारत का एम्बेसी दूसरे देशों में है, उसी तरीके से हम Bihar के लिए Bihar भवन बनाने का काम करेंगे दूसरे राज्य में, ताकि हमारे Bihar राज्य से महाराष्ट्र में हो या राजस्थान हो या गुजरात हो या चेन्नई हो या बंगाल हो, कहाँ पे किस तरीके से हमारे लोग कितने मजदूर हैं, कितने बिजनेसमैन हैं, किस तरीके लोग वहाँ पे काम करते हैं, और उसको हर तरह का हम लोग मदद करने का काम करेंगे। क्योंकि मैं भी मुंबई में रहा हूँ, महाराष्ट्र में रहा हूँ, मैंने वहाँ पे देखा कि वहाँ पे लोकल लोगों का वर्चस्व होता है। गरीब लोग हैं उससे काम करा लेते हैं, उनको समय आने पे उनको तनख्वाह नहीं मिलता है। और ये मजबूरी और ये समस्या हमारे तमाम Bihar के जो भी साथी है उनके साथ निश्चित तौर पे ये होता है, लेकिन वहाँ पे उनके सामने खड़ा रहने के लिए कोई भी नहीं रहता है। तो हम लोग आने वाले समय में Bihar सरकार के तरफ से हम लोग हर राज्य में पदाधिकारी नियुक्त करके हर समस्या का लड़ाई लड़ने के लिए हम लोग वहाँ पे हमेशा खड़ा रहेंगे। हमारे लोगों के साथ कभी भी अन्याय नहीं हो, उसके लिए हमारा Bihar सरकार हमेशा मजबूती से काम करेंगे। साथियों, अभी मैं यही सब चीज़ें हैं जो हम लोग आने वाले समय में हम काम करेंगे। और निश्चित तौर पे Bihar में बहुत सारे समस्या है, उसको समय रहते हुए हम लोग काम करने का काम करेंगे। अभी हमारे खास करके निषाद समाज से जुड़े हुए सभी साथी जो हमारे पूर्व में ही 2014 से कंधे से कंधे मिलाकर और निरंतर हमें ऊर्जा प्राप्त करते रहें और हमेशा हौसला बढ़ाते रहें कि आप आगे बढ़िए, हम आपके साथ हैं। निश्चित तौर पे हमें आप पे पूरा भरोसा है और ये चुनाव 2020 Bihar विधानसभा करके वीआईपी पार्टी के लिए और अति पिछड़ा समाज के लिए, पिछड़ा समाज के हक अधिकार के लड़ने के लिए एक बहुत बड़ा मौका है। साथियों, आप लोग बरसों, कई सालों से, छः साल से निरंतर आप लोग हमें मदद करते रहें, इसलिए आप लोग से हाथ जोड़ के अपील है कि मजबूती से दो तीन महीने का समय है, चुनाव नज़दीक है सर पर, आप लोग निश्चित तौर पे मजबूती से काम करिए। निश्चित तौर पे जो आपका विचार है, आप जो जिसके लिए संघर्ष कर रहे हैं, वो हम हर संविधान के दायरे में रहकर हर जाति धर्म हर लोगों के लिए हम काम करने का काम करेंगे, ये मैं आप लोगों से वचन देता हूँ। और हमारे जितने भी पदाधिकारी, युवा साथी, पार्टी के सारे और संगठन के सारे साथी को मैं अपील करना चाहूँगा कि मजबूती से आप लोग अपने अपने बूथ पे ध्यान दीजिए, बूथ कमेटी बनाइए, विधानसभा कमेटी कमेटी बनाइए और मजबूती से आप लोग अपने अपनी तैयारी करने का काम कीजिए। उसके बाद निश्चित तौर पे हमने पहले ही घोषणा कर चुका है कि अति पिछड़ा समाज को 33 परसेंट आरक्षण देंगे, जिसमें बिंद, बेलदार, नोनिया, मला, निषाद के सभी बाईस उपजाति ये अति पिछड़ा में ही आते हैं। और हम लोग निश्चित तौर पे पूरे Bihar में खास करके गरीब लोगों को चयन करेंगे, ताकि गरीब के लिए हमेशा संघर्ष करते रहेंगे, ऐसे लोगों को चुनाव लड़ाने का हम काम करेंगे। इसलिए आप लोग भी अपनी तैयारी कीजिए, संगठन का या पार्टी के जो भी पदाधिकारी हैं, आप निश्चित तौर पे अपनी तैयारी कीजिए और पटना तक आप अपने सूची को हमें हमें तक पहुंचाइए। और हम निश्चित तौर पे अगर आप अगर उस क्षेत्र में वहां पे अगर चुनाव जीत सकते हैं तो निश्चित तौर पे हम आपको मौका देंगे। और मैं चाहूँगा कि हमारे पार्टी के सभी कार्यकर्ता या पार्टी के जो सपोर्टर है संगठन के, वो सभी को मौका मिले चुनाव लड़ने का। इसके लिए अभी कोरोना महामारी के समय में आपको पता ही है कि पूर्व में जिस तरीके से चुनाव 2019 में या 15 में हुआ, उस तरीके से इस बार नहीं होने वाला है। इस बार आपको डिजिटल प्लेटफॉर्म पे आना पड़ेगा, व्हाट्सएप ग्रुप बनाना पड़ेगा, Facebook बनाना पड़ेगा और अपने अपने लोगों को कनेक्ट करना पड़ेगा। प्रसार प्रसार आपको ज़्यादा करना पड़ेगा। इस समय ज़्यादा बड़े बड़े रैली नहीं होना है, तो इसको आपको ध्यान में रखते हुए आपको संगठन उस तरीके से खड़ा कर दे ताकि आपको कभी कोई समस्या नहीं आएंगे। आज बड़े बड़े पार्टी है, उनके साथ आप लड़ रहे, बड़े बड़े लोग हैं उनसे आप लड़ रहे, उनके सामने में आपके पास कोई व्यवस्था नहीं है। वो हजारों करोड़ रुपया चुनाव में खर्च कर सकता है, लेकिन आपके पास वोट है और आप निश्चित तौर पे चुनाव जीत सकते हैं। पहले राजा के घर में बच्चा पैदा होता था तो वो राजा बनता था, लेकिन ये लोकतंत्र में जिसके पास अधिक वोट है वो व्यक्ति Bihar का मुख्यमंत्री बन सकता है या Bihar का विधायक बन सकता है, और वो वोट है आपके साथ है। तो इसके लिए आपको मजबूती से अपने लोगों के बीच में गांव-गांव में, टोला-टोला में घूम-घूम कर संगठन पे काम करने की आवश्यकता है और उनको अपने और प्रेरित करना है पार्टी के लिए, और इसके लिए आपको प्रसार प्रसार करने की आवश्यकता है। उसके बाद आपने अपनी सरकार बनाए। जो आप लोग बरसों से लड़ाई लड़ रहे हैं वो आपके विचारधारा तब पूरा होगा जब आपकी सरकार बनेगा। आज जो हमने इतनी बात को रखा आप लोगों के बीच में, ये कब पूरा होगा? जब तक आपकी सरकार नहीं बनेगा तब तक ये पूरे नहीं हो सकते। आज बाहर रह के हम कितने भी आंदोलन करें, कितने भी लड़ाई लड़े, कितने भी डंडा खाएं, लेकिन सरकार सुनने वाला नहीं है। आज आपने देखा छः साल से लगातार हम लोग संघर्ष कर रहे हैं और कोई बहुत बड़ा काम हमने नहीं कहा। ये जब देश एक है, संविधान एक है, तो फिर हमारे साथ भेदभाव क्यों? जब Bihar बंगाल एक ही राज्य था और जब वहाँ पे बंगाल में आरक्षण मिल रहा है तो Bihar में क्यों नहीं? और मैंने हिंदुस्तान के टॉप लीडर से हमने बात किया और टॉप लीडर ने हमसे चुनाव के समय में वादा किया कि आप हमारे साथ रहिए, मदद कीजिए, हम आपको आने वाले समय में आरक्षण लागू करेंगे और ये आपका अधिकार है। लेकिन जब समय बीत जाने के बाद किस तरीके से अपने मुंह फेर लेता वो आप लोगों को भली बात ही पता है। तो इसलिए आप लोगों को मजबूती से काम कीजिए। छः साल में आपने देखा कि आपने हमें साथ दिया और किस तरीके से मजबूती से Bihar में एक अति पिछड़ा समाज के लिए, निषाद समाज के लिए, निषाद के सभी उपजाति के लिए किस तरीके से हमने काम किया। और आज Bihar में आज हम वो ऐसी ताकत बन के खड़ा हो गए कि Bihar में हमारी 2020 में बहुत बड़ी वजूद होगा साथियों। इसलिए आप लोग से, तमाम लोगों से हाथ जोड़ के अपील है कि आप लोग संगठन पे दिन रात एक लगा दीजिए। जिस तरीके से मैंने अपने ऐशो आराम की ज़िंदगी को छोड़कर, मुंबई को छोड़कर Bihar में छः साल से आप लोगों के बीच में संघर्ष कर रहा हूँ, उसी तरीके से अपने आप को आप पागल बनिए, जुनून लाइए और चार महीना आप निश्चित तौर पे घर द्वार को छोड़िए और अपने संगठन के लिए, अपनी पार्टी के लिए, अपनी विचारधारा को आगे बढ़ाने के लिए संघर्ष करने की आवश्यकता। इसलिए आप लोग मजबूती से काम कीजिए। और बहुत सारे साथी पूछते हैं कि गठबंधन में क्या है, तो आप, मैं आपसे कहूँगा एक ही बात कि महागठबंधन में हम थे और हैं और आगे भी रहना चाहते हैं। और आप बिल्कुल ही फिक्र मत कीजिए, आप सिर्फ अपना काम कीजिए और गठबंधन किस तरीके से होगा, कैसे होगा, ये हमारे ऊपर छोड़ दीजिए। आपने देखा 2019 में उपचुनाव के समय में एक सीट को लेके थोड़ा सा हम लोगों को आपस में तालमेल नहीं बैठ पाया, अपनी ताकत दिखा के हमने चुनाव लड़ने का फैसला ले लिया। तो हम पार्टी इतनी मजबूत है, पंद्रह परसेंट वोट है हमारे पास, हम किसी पॉलिटिकल पार्टी के पीछे घूमने वाले में से नहीं है। हाँ, साथ चलने की बात करेंगे, सामान्य विचारधारा की बात करेंगे, लेकिन हम किसी के पीछे चलने वाले में से नहीं है। इसलिए आप निश्चित होकर अपने आप को ताकतवर बनिए, अपने आप को कामयाबी हासिल करने के लिए आप संघर्ष करते रहिए, कामयाबी आपके झक मार के आपके पीछे चल-, चलने वाला है और आप सिर्फ अपने आप को ताकतवर बनने का काम कीजिए। आज Bihar में अपनी ताकत दिखाया, एक आपने पॉलिटिकल पार्टी बनाया, बहत्तर साल के बाद पहली बार आपको मौका मिला Bihar में नेतृत्व करने का। उसी तरीके से आप संघर्ष करते रहिए, निश्चित तौर पे आने वाला जो सरकार होगा उसमें आपका बहुत बड़ा भूमिका होगा। और ख़ास करके Bihar में अति पिछड़ा समाज जिनके साथ जाएगा उनकी सरकार बनना है। और निश्चित तौर पे कर्पूरी ठाकुर जी के सपना को साकार करने के लिए मैंने अपने आप को निश्चय ले लिया कि मैं उनके आदरणीय कर्पूरी ठाकुर, स्वर्गीय कर्पूरी ठाकुर जी का सपना को साकार करेंगे। और निश्चित तौर पे अति पिछड़ा समाज आज मजबूती से गोलबंद हो चुका है और वीआईपी पार्टी के साथ है। तो इसलिए आप लोग अपने आप को संघर्ष के साथ साथ आप काम करते रहिए और आगे पीछे बिल्कुल ही नहीं देखना है। आज देखिए, मैंने एक 18 साल की उम्र में मैंने गांव छोड़कर मुंबई गया। मैं अपनी ज़िंदगी में देखिए कितना परिवर्तन लाया। और जब मुझे मौका अगर Bihar में मिलता है, जिस तरीके से मैं अपनी ज़िंदगी में परिवर्तन किया हूँ, उसी तरीके से मैं Bihar के लिए मैं परिवर्तन करने का काम करूँगा, क्योंकि मेरे पास विजन है। मैं दो बाहर रह के देखा हूँ, गाँव में एक कहावत है कि एक अगर मेढक अगर कुआं में हो तो उसको लगता है कि दुनिया इतना ही बड़ा है। जब Bihar से बाहर आप निकलिएगा तो आपको पता चलेगा दुनिया कितना बड़ा है, दुनिया में किस तरीके के बातें हैं। आज Bihar सरकार पंद्रह साल से अपने आप को कह रहे हैं कि सुशासन की सरकार, आपने क्या किया बिजनेस पे, उद्योग पे क्या किया? अभी आपने चुनाव का समय है, कोरोना के बाद आप 500 करोड़ रुपया खर्चा करने का निर्णय लिया। आप ये पंद्रह साल पहले आपने क्यों नहीं किया? आपने सवा लाख करोड़ रुपया Bihar के ऊपर कर्ज आपने डाल दिया, हर एक, एक युवा के ऊपर पंद्रह हजार रुपये का कर्ज आपने डाल दिया। आपने इंपोर्ट पे आपने क्या किया? आपने फैक्ट्री लगाने के लिए आपने क्या किया? जबकि Bihar में हर तरह का क्षमता है। आज मेरे जैसे लोग दूसरे राज्य में जाके दूसरे राज्य को तरक्की दिलाते हैं। आज Bihar के करोड़ों लोग दूसरे राज्य में जाके बेहतर कर पाते हैं, तो अपने Bihar में क्यों नहीं कर पाएंगे? लेकिन आपने तो उस पर निर्णय नहीं लिया। तो कहीं ना कहीं सरकार की पॉलिसी बहुत निर्णायक होता है कि राज्य को किस तरीके से आगे बढ़ाया जाए। आज बहुत सारा राज्य, गुजरात देख लीजिए, महाराष्ट्र देख लीजिए, बहुत सारा राज्य बहुत कम समय में बहुत आगे गए। महाराष्ट्र हम मानते हैं कि पहले से डेवलपमेंट है, लेकिन गुजरात बहुत कम समय में बहुत आगे गया। उसी तरीके से चेन्नई या अन्य प्रदेशों को आप देखिए तो बहुत आगे गया, लेकिन Bihar में इतना सब कुछ रहने के बावजूद भी हम लोग अभी नहीं देखें। तो इसलिए तमाम साथी से अपील करूंगा कि इसी तरीके से आप लोग सोशल मीडिया के जरिए, आप लोग डिजिटल रैली के माध्यम से लोगों को जागरूक करने का काम कीजिए। इसी तरीके से हर मुद्दे को लेकर, हर विधानसभा को लेकर बीच बीच में पार्टी के पदाधिकारी, मैं भी खुद इसी तरीके से बीच में आप लोगों को संबोधित करते रहेंगे। हम तमाम Bihar के तमाम पार्टी के सभी पदाधिकारी को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूं कि आप लोगों ने इसके लिए बहुत ही बढ़िया प्रयास किया और बहुत ही अच्छी तरीके से गांव-गांव में घूम घूम कर आप लोगों ने इसके लिए तैयारी किया। और ख़ास करके युवा, और वीआईपी पार्टी के साथ युवा है। और आज Bihar ही नहीं, देश के दुनिया का सबसे युवा देश Bihar भारत है। और भारत में और कहीं ना कहीं Bihar में बहुत बड़ा युवा का शक्ति है। और युवा कोई भी देश या राज्य का रीढ़ का हड्डी होता है। युवा युवा बहुत कुछ कर सकता है, बहुत कुछ परिवर्तन ला सकता है। और वो युवा आज मुझे पूरा गर्व के साथ मैं कहता हूँ, फर्क फर्क के साथ कहता हूँ कि पूरे प्रदेश में युवा आज मजबूती से वीआईपी पार्टी के साथ दिन रात खड़े हैं। अब मुझे पूरा वो दिन मैं देखते देखने के लिए जा रहा हूँ कि मेरा जो मिशन है और विजन है और जो हमारे सपना है, निश्चित तौर पे निषाद समाज का आने वाले साकार होने वाले के लिए जा रहा है। तो इसलिए साथियों, आप लोगों से यही अपील है कि जिस तरीके से आप लोगों ने अभी इतना मजबूती से आपने काम करने का काम किया है, उसी तरीके से आने वाले समय में आप लोग पार्टी के लिए काम करते रहें और संगठन को आगे बढ़ाते रहें। और जिन साथी को चुनाव लड़ना है अपने अपने बूथ कमेटी पे तैयारी करें और फिर आप पटना तक आइए। हर तरह का हम लोग आपको मदद करेंगे, चुनाव लड़ाने का काम करेंगे, हर जाति धर्म के लिए काम करेंगे। निश्चित तौर पे हमारे शुभचिंतक, हमारे कुछ साथी, कुछ दोस्त होंगे जो Facebook लाइव के जरिए देखेंगे कि वो उनका मन में विचार होगा शायद निषाद समाज की बात करते हैं। देखिए, मैं निश्चित तौर पे मेरा एक मिशन था, मेरा राजनीति में आना ये उद्देश्य नहीं था। मैं मेरे लिए राजनीति में आना एक हादसा रहा। मैं निषाद समाज के हक अधिकार के लिए लड़ते लड़ते मैं इस मुकाम तक आया हूँ। तो आज मेरा निषाद समाज से ही जितना हमदर्दी है, उतना ही Bihar के तमाम हर गरीब, हर जाति धर्म से हमदर्दी है। और निश्चित तौर पे हमारी कोर वोटर जो है, खास करके वो निषाद समुदाय है और वो मजबूती से संघर्ष करके हमें यहाँ तक पहुँचाया है और हमें लक्ष्य तक भी पहुँचाने का उनका बहुत बड़ा योगदान होगा। और निश्चित तौर पे आज Bihar में हम देख रहे हैं हर जाति धर्म के लोग भी आज कहीं ना कहीं वीआईपी पार्टी की ओर देख रहा है। तो निश्चित तौर पे मैं आपको भरोसा दिलाने का काम करूंगा कि हमें जब भी मौका मिलेगा, किसी से भेदभाव किए बगैर हर जाति धर्म के लिए मैं, हर युवा के लिए मैं Bihar में काम करूंगा। आपको मैं बता दूं कि जब मैं Bihar से भागकर मुंबई गया तो मुझे पता नहीं था, 2012 में मुझे पता चला कि मैं, मैं एक, एक अति पिछड़ा समाज से आता हूं। मैं हर जाति धर्म से उठकर मुंबई जैसे शहर में मैं काम करते रहा। हर जाति धर्म को अपने दोस्त, अपने नज़दीकी में लाकर अपने कामों में उसका सहयोग लेता था, उनको सहयोग करने का काम हमेशा किया। तो Bihar में भी हमें जब भी मौका मिलेगा, किसी से भेदभाव किए बगैर मैं हर जाति धर्म के साथ मैं काम करने का काम करूंगा। और ख़ास करके Bihar के युवा के लिए Bihar में बहुत ऐसी चीज़ है जो आप कर सकते हैं। आज जिस तरीके से मुंबई में बॉलीवुड है, उसको आप Bihar में ला सकते हैं। आप इंपोर्ट दूसरे दूसरे राज करता है, Bihar से कराया जा सकता है। Bihar में फैक्ट्री बहुत बंद, चीनी मिल से लेकर तमाम फैक्ट्री पहले आप 90 से पहले या 80 के दशक में बहुत सारा फैक्ट्री चालू था, लेकिन अभी बंद है। उस सबको चालू करने की आवश्यकता है। और आपके पास बहुत सक्षम लोग हैं।
आज मैंने Bihar से बाहर में देखा, अलग अलग राज्य में, चाहे वो गुजरात हो या महाराष्ट्र हो या दिल्ली हो या हरियाणा हो, अपने Bihar के बहुत सारे लोग बिजनेसमैन, बड़े बड़े धनी लोग दूसरे राज्य में काम कर रहा है। सिर्फ उनको Bihar उनको हर तरह का फैसिलिटी देने की आवश्यकता है। निश्चित तौर पे हर व्यक्ति चाहेगा कि वो अपने राज्य में जाके काम करे। हमें आज मौका मिला तो हमने मुंबई को छोड़कर आज हम Bihar में दिन रात एक करके हम काम कर रहे हैं। ये हम अपने संघर्ष को पूरा करने के लिए तैयार हैं। उसी तरीके से आज हर लोग चाहेंगे कि अपने राज्य में आके हम काम करें। आज जिस तरीके से कोरोना महामारी के समय में आपने देखा कि लोगों ने अपने तनख्वाह, अपनी सैलरी को छोड़कर अपने Bihar राज्य लौट गया और वो हर पल वो इस, इस चीज़ के लिए परेशान था कि कब हम अपने राज्य में जाएंगे। और ये बहुत अच्छा मौका है Bihar के लिए, जो सरकार इस पे ध्यान दे और Bihar के लिए कुछ करे, ताकि जितने भी हमारे बिजनेसमैन, उद्योगपति जो दूसरे राज्य में काम कर रहे हैं वो Bihar में आके काम करेंगे। और मेरा आने वाले समय में यही सब पे काम करूंगा। बहुत बहुत धन्यवाद जितने भी आज हमारे दोस्त हैं सबको, और ख़ास करके उत्तर प्रदेश के सभी साथी को भी बहुत बहुत धन्यवाद दूंगा, क्योंकि हम देख रहे हैं कि उत्तर प्रदेश के सभी साथी हमें नज़दीकी से Bihar में देख रहे हैं। निश्चित तौर पे आप लोग जो खास करके Bihar के ऊपर देख रहे हैं, हम लोग जिस निश्चित तौर पे यहाँ पे सपना साकार करेंगे। आप लोग जिस तरीके से उत्तर प्रदेश में काम कर रहे हैं, आप काम करते रहें और Bihar चुनाव के समय में आप लोग आएँ, Bihar में मदद करने का आपने निर्णय लिया है, आप लोगों को स्वागत करते हैं। हमने Bihar के साथ साथ उत्तर प्रदेश में भी समाज के लिए, हक अधिकार के लिए हमने संघर्ष किया। वहाँ पे भी हमने बड़ी समय हमने Bihar उत्तर प्रदेश में तकरीबन पूरे उत्तर प्रदेश का हर जिला में हमने रथ यात्रा निकालकर वहाँ पे समाज को भी हमने जागरूक करने का काम किया। तो आने वाले समय में पूरे हिंदुस्तान में निषाद विकास संघ आने वाले समय में काम करेगा और वीआईपी पार्टी पूरे देश के बारे में सोचते रहेगा, हमेशा देश के मुद्दे पर हमेशा देश के साथ हमेशा खड़ा रहेगा, चाहे सरकार जिसका भी केंद्र में क्यों ना हो, हम उनके साथ हमेशा खड़ा रहने का काम करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद सभी साथियों को, बहुत बहुत धन्यवाद।
बढ़ाएं अपना कदम सक्सेस की ओर शिखर करियर इंस्टीट्यूट के साथ। शिखर करियर इंस्टीट्यूट पूर्वी भारत में एकमात्र कोचिंग संस्थान जो एक्सक्लूसिवली है मेडिकल एंट्रेंस एग्जाम के लिए।